नमस्कार दोस्तों, Art Visual Art में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारतीय प्रागैतिहासिक कला का इतिहास भाग चार की। दोस्तों, यह एक छोटी सी वीडियो है और इसमें हम सिर्फ और सिर्फ प्रागैतिहासिक शिलाचित्रों की विषय वस्तु के बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं प्रागैतिहासिक शिलाचित्रों की विषय वस्तु। दोस्तों, प्रागैतिहासिक काल के शिलाचित्रों की विषय वस्तु एवं उनकी विशेषताओं के बारे में अगर हम बात करते हैं तो सर्वाधिक लुभावनी विषय वस्तु आखेट ही रही है। वे प्राय हाथी, गेंडा, सुअर, महिष, बैल, चीते, घोड़े, हिरण, सांभर, बारहसिंगा जैसे जिराफ आदि पशुओं का ही चित्रण किया करते थे और उन्होंने जो है पक्षियों का चित्रण बहुत ही कम किया है। पक्षियों में केवल बतख और मोर ही है जिनका हमें चित्रण देखने को मिला है। पशुओं का चित्रण कहीं हमें शिकार के रूप में किया गया है और कहीं सहचर के रूप में हमें देखने को मिलता है। स्त्री, पुरुष व बच्चे सभी मानवाकृतियाँ तीर, कमान, भाला, लाठी, त्रिशूल, कुल्हाड़ी, डगासा आदि शस्त्रों के साथ दिखाए गए हैं। और अगर हम बात करते हैं तो स्वास्तिक, चक्कर, बैलगाड़ी, नौका विहार आदि प्रतीकात्मक चित्रण भी हमें देखने को मिला है, जैसे कि जादू टोना, टोटका इत्यादि। तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि उस समय जो है आ, तांत्रिक शाला यानी कि तांत्रिक चीज़ों का भी प्रयोग किया जाता था। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट रेखाओं के बारे में। तो रेखाओं में जादुई भावनाओं का आनंद और मंत्रमुग्ध कर देने का समस्त गुण थे। रेखाओं में गति व शक्ति का सपुंज ऐसा है कि मानो शैलाश्रयों में बैठा कोई आधुनिक कलाकार किसी जनजाति के आखेटीय जीवन का काजल व गेरू रंग से अंकन कर रहा है। केवल रेखा द्वारा ही चित्र बने हैं, वह भी आड़ी तिरछी रेखा द्वारा ही मानवाकृतियाँ बनाई गई है। चित्रों में कहीं कहीं रेखाओं द्वारा या फिर पूर्ण रूप से या पूरक रूप से क्षेपांकन पद्धति का भी प्रयोग हमें देखने को मिला है। अब हम बात करते हैं रूप एवं संयोजन की। पशु व मानव का बाह्य आकार बोध ही उसके चित्रण की विशेषता रही है। ज्यामितीय आकारों आकारों का प्रयोग प्रकृति की विभिन्न शक्तियों को व्यक्त करने हेतु किया गया है। आकृतियों में ज्यामितीय आकारों में केवल वर्गाकार का कहीं भी प्रयोग हमें देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा त्रिभुज, वृत्तीय, षटकोण व आयताकार सारे के सारे आकार शामिल है। सिर्फ वर्गाकार का कहीं भी प्रयोग हमें नहीं मिला है। अब बात करते हैं छाया एवं प्रकाश, छाया प्रकाश एवं परिप्रेक्ष्य के बारे में। तो जानवरों के आकार विशेष में धूप छांव के प्रभाव को कहीं-कहीं काले या लाल रंगों द्वारा दर्शाने का प्रयत्न किया गया है। आड़ी, तिरछी, घूमती रेखाओं के योग में प्रभाव कहीं-कहीं अनायास आया हुआ है लगता है, लेकिन कहीं भी किसी भी प्रकार की जटिलता नहीं पाई गई है।
अब हम बात करते हैं रंग एवं तुलिका के बारे में। कोई विशेष तकनीक का प्रयोग उस समय नहीं किया जाता था, केवल गेरू, रामरज व खड़िया जैसे सहज रंगों का ही, या हम बात करते हैं तो खनिज रंगों का ही प्रयोग उस समय किया गया है। वह तुलिका पेड़ों की टहनी को कूट कर रंग फैलाने के लिए प्रयुक्त की गई है। तो इस तरह से अगर हम जो बात करते हैं कि तो प्रागैतिहासिक काल के जितने भी चित्रों को शिला चित्र हमें देखने को मिले हैं, वह गेरू, काला और सफ़ेद यानी कि खड़िया से जो रंग बनता है उसका ही प्रयोग हमें देखने को मिला है। तो इस तरह से आज ये हमारी छोटी सी वीडियो थी। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। और अगर दोस्तों मेरा ये चैनल आपको अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।